अभी हम लोग ncert example नंबर 2.6 करने वाले हैं, class 11 physics का एकदम बेहतरीन ढंग से कॉन्सेप्ट आपको समझाने वाले हैं, एकदम बारीकी से आपको जुड़े रहना मेरे साथ। थोड़ा सा लंबा होगा बस, लेकिन क्लियरिटी 100% होगा। देखा जाए जरा सा, कहना क्या चाह रहा है क्वेश्चन में कि एक लेबोरेटरी में एक घड़ी है जिसमें जब 12 बजता है ना, लेबोरेटरी में एक घड़ी है, मेन घड़ी, उसी के हिसाब से बाकी सब घड़ी को सेट किया जा रहा है, ठीक है, बाकी सब घड़ी उसी के अकॉर्डिंग चलता है। सीजियम एटॉमिक क्लॉक क्लॉक है मान लो, एकदम नेशनल लेबोरेटरी में रखा गया और किसी देश के नेशनल लेबोरेटरी में रखा गया और उस देश का हर घड़ी इसी के हिसाब से चलता है मान लो, ठीक है। अब मान लो क्या है कि एक घड़ी यहाँ पर है, एक घड़ी यहाँ पर है। जब इसमें 12 बज रहा था ना नेशनल लेबोरेटरी में रखा हुआ घड़ी में, उस समय सोमवार के दिन, मंडे के दिन क्या कहते हैं, पहले वाले घड़ी में बारह बज के जीरो मिनट पाँच सेकेंड हो रहा था, ठीक है। मंडे के बाद ट्यूसडे के दिन क्या हो रहा था, जब बारह बजा वहाँ मेन घड़ी में, तब क्या हुआ, मंडे के बाद ट्यूसडे के दिन देख रहे हैं क्या कि अरे बारह बज के एक मिनट पंद्रह सेकेंड हो जा रहा है, ठीक है। ठीक, ट्यूसडे के बाद वेडनेसडे के दिन जब देख रहे हैं तो इस वाले घड़ी में जब वहाँ पे बारह बजता है मेन लेबोरेटरी वाले घड़ी में, तो इस वाले घड़ी में क्या होता है, ग्यारह बज के उनसठ मिनट आठ सेकेंड हो रहा है। एंड अगला दिन ये इतना बजने, जब ये मेन घड़ी में इतना बज रहा है नेशनल लेबोरेटरी वाले घड़ी में, तो किसी दिन इतना पहला वाला क्लॉक में हो रहा है, किसी दिन इतना हो रहा है, किसी दिन इतना, किसी दिन इतना, ऐसे करके। और वहीं दूसरे क्लॉक में बात करें तो जब जिस समय मंडे के दिन जब बारह बज रहा था मेन लेबोरेटरी वाले घड़ी में, तो दूसरे वाले क्लॉक में क्या हो रहा था, इतना टाइम हो रहा था मंडे के दिन। जब ट्यूसडे के दिन देखा गया, जब मेन घड़ी में बारह बजा तो दूसरे वाले क्लॉक में देखा गया कि ट्यूसडे के दिन दस बज के चौदह मिनट इतना हो रहा है, ठीक है। तो वेडनेसडे के दिन देखा गया तो इस घड़ी में जब मेन घड़ी में बारह बज रहा था तो क्लॉक टू में दस बज के पंद्रह मिनट आठ अट्ठारह सेकंड हो रहा था, ठीक है। एंड सो ऑन, इस तरीके से समय चल रहा था। हमको बोल रहा है क्या कि अगर प्रिसीजन टाइम इंटरवल चाहिए, यानी कि एकदम परफेक्टली टाइम इंटरवल चाहिए, प्रिसीजन यानी कि बहुत अच्छे एक्यूरेसी के साथ अच्छा तरीके से हमको परफेक्ट एकदम हाई रेजोल्यूशन बारीक, एकदम बारीक कह सकते हैं, टाइम का इंटरवल अगर हमको पता करना है एकदम सटीक से सटीक, तो हम कौन सा घड़ी चुने, पहला वाला घड़ी चुने कि दूसरा वाला घड़ी चुने, टाइम इंटरवल सटीक से सटीक पता करना है तो। तो आप एक चीज़ देखो, नोटिस करो जरा सा कि इसमें जो क्या बोलते हैं, जब बारह मेन घड़ी में बजता है ना, तब पहला वाला घड़ी में क्या बोलते हैं लोएस्ट टाइम कहाँ से कहाँ तक का होता है, तो लोएस्ट टाइम है ग्यारह उनसठ, ग्यारह बज के उनसठ मिनट आठ सेकेंड, और जो अधिक से अधिक समय जो देता है, समय बताता है, वो होता है बारह बज के एक मिनट पचास सेकेंड, और इसी के बीच में है, आप देख लो ग्यारह बज के उनसठ मिनट आठ सेकेंड से लेकर के बारह बज के एक मिनट पचास सेकेंड के बीच में ही सारा डाटा होगा। कोई भी है तो बारह बज के पाँच सेकेंड, बारह एक और पंद्रह सेकेंड, जो भी डाटा आप देखोगे सबको नोटिस करोगे तो कम से कम जो समय आ रहा है ग्यारह बज के उनसठ मिनट आठ सेकेंड और बारह बज के एक मिनट पचास सेकेंड के बीच में ही है। तो यानी कि जो घड़ी में जो टाइमिंग का जो फ्लक्चुएशन होता है वो कितना के बीच हो रहा है, किस रेंज में हो रहा है, इतना से इतना समय के बीच, कम से कम इतना टाइम बता देता है या फिर अधिक से अधिक इतना टाइम या उसी बीच में कोई टाइमिंग बता रहा है। तो इसमें देखो तो आप वेरिएशन कितना का है, क्या कहते हैं इतना और इतना में कितना सेकंड का फ़र्क है, तो ज़रा फ़र्क देखोगे अगर इसमें और इसमें ज़रा सा ये वेरिएशन देखोगे, वेरिएशन कितना का कर रहा है ये पहला, ये वाला क्लॉक, क्लॉक पहला वाला क्लॉक, तो देखो तो उनसठ मिनट आठ सेकंड है ना इसमें, और अगर बावन जोड़ दो, बावन सेकंड, बावन सेकंड अगर आप जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, टोटल बारह बज जाएगा। फिर बारह में आ, क्या कहते हैं एक मिनट और, एक मिनट यानी कि सिक्सटी सेकेंड और प्लस पचास सेकेंड और, इस सबको जोड़ोगे तो पचास पचास एक सौ साठ यानी कि वन सिक्सटी टू सेकेंड ना, यानी कि लोएस्ट टाइम और जो मैक्सिमम टाइम कम और ज़्यादा समय के बीच में जो डिफरेंस है, वेरिएशन है टाइम का, वो टाइम का वेरिएशन ये पहला वाला क्लॉक कितना सेकंड का करता है, एक सौ बासठ सेकंड का ना। या तो जब बारह बज रहा था तब यहाँ बारह से या से लेकर के ऊपर तक में टोटल वेरिएशन ये किस किस रेंज में करता है, एक सौ बासठ सेकंड का, ठीक। फिर इसमें देखो तो इस वाले घड़ी में, इस वाले घड़ी में देखो तो कम से कम लोएस्ट टाइम ये है, ठीक है, और जो हाईएस्ट टाइम है वो इतना है, ठीक है, सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो इसमें देखो तो आप कितना है गैप कितना है, कितना का वेरिएशन हो रहा है, जरा देखो तो आप फोकस करो तो वेरिएशन यहाँ पर दस बज के चौदह मिनट तिरपन सेकेंड, इसमें और सात सेकेंड अगर जोड़ दो, सात सेकेंड अगर जोड़ दो तो ये हो जाएगा पंद्रह मिनट, फिर पंद्रह मिनट और उसके बाद और चौबीस सेकेंड एक्स्ट्रा हो गया, यानी कि प्लस क्या चौबीस सेकेंड, तो ये हो गया इकतीस सेकेंड। तो यानी कि लोएस्ट टाइम ये इतना बताता है और हाईएस्ट टाइम ज़्यादा से ज़्यादा समय इतना बता रहा है। तो इतना और इतना के बीच में ही सब समय है, आप देख लो, इतना इतना बज के इतना मिनट, इतना मिनट, इतना सेकंड से लेके दस बज के पंद्रह मिनट चौबीस सेकंड के बीच में ही सारा समय है, आप देख लो, गौर कर लो, ठीक है। तो यानी लोएस्ट इतना से इतना के बीच में, यानी कि इस दूसरा वाला जो घड़ी जो वेरिएशन करता है ना टाइम का, वो इकतीस सेकंड का वेरिएशन करता है ना, और इसमें जब वेरिएशन होता है टाइम का तो एक सौ बासठ सेकंड का होता है, यानी कि ना ज़्यादा वेरिएशन करता है। और ये जो वेरिएशन करता है ये थोड़ा सा कम वेरिएशन करता है, ये बारीक है, पतला, वेरी कम वेरिएशन है, तो ये ज़्यादा अच्छा है टाइम इंटरवल के लिए। और हम बहुत अच्छा तरीके से आपको एक और एक्सप्लेनेशन, एक वजह देते हैं आ, अगर हमको कभी भी टाइम इंटरवल देख रहे हैं ना, तो टाइम इंटरवल के समय में अच्छा प्रिसीजन वही देगा जिसमें वेरिएशन कम हो। टाइम इंटरवल की बात कर रहे हैं तब ना। देखो जैसे कि आप एक एग्जांपल से हम आपको अच्छे तरीके से इसको क्लेरिफाई करना का कोशिश करते हैं। जैसे कि मान लो जिस समय 12 बज रहा था ना मेन घड़ी में, नेशनल लेबोरेटरी में रखे हुए घड़ी में, उस समय क्या आते हैं, आ, एक आदमी है आ, राम है और एक है मोहन, ठीक है। क्या आते हैं, ये मान लो क्लॉक वन लिए बैठा है, ये क्लॉक टू लिए बैठा है, ठीक है। तो इस राम के घड़ी में जब क्या आते हैं बारह बज के जीरो मिनट जीरो इतना सेकंड हो रहा था, तो इस राम के घड़ी में बज रहा था बारह बज के दस मिनट, बारह बज के दस मिनट, ठीक। और क्या आते हैं, इस मोहन के घड़ी में बज रहा था मान लो दस बज कर के आ, कितना हो रहा था, मान लो पच्चीस मिनट हो रहा था, ठीक है। ये दो अलग अलग टाइमिंग है। हाँ, यहाँ पर ये वाला जो क्लॉक है, इस क्लॉक के भले ही पास है लेकिन इसमें वेरिएशन ज़्यादा है। ये क्लॉक से ये क्लॉक भले ही दूर है, ज़्यादा का डिफरेंस टाइमिंग का दे रहा है, इससे इस ये बारीक इससे दूर है ना, ज़्यादा का गैपिंग है, लेकिन इसमें जो क्या कहते हैं वेरिएशन है वो बहुत कम है, इसलिए इंटरवल परफेक्टली बताएगा। देखो आप कैसे क्या है समझते हैं। जैसे ना ये 12 है तो इसमें जो 12 12 12 12 है उससे लेना देना नहीं है, इसमें 12 है तो इसमें 10 10 10 10 10 है तो उससे लेना देना नहीं है। क्यों, ये हम समझा रहे हैं आपको। देखो तो अब ये ठीक है। अब क्या कहते हैं, जैसे बारह बज के दस मिनट हुआ, zero zero second zero zero second, एक आदमी दौड़ना शुरू किया। तो जैसे ही दौड़ना शुरू किया, मान लो दस किलोमीटर का सफ़र तय किया, ठीक है। तो ये भी अपना देर टाइम देख रहा था, चल रहा था, इसके घड़ी में भी टाइम चल रहा था, तो ये भी नापा तो देखता है कि क्या अरे भाई वो दस किलोमीटर का सफ़र तय किया, टोटल यहाँ से चालीस मिनट और लगा, चालीस मिनट और। इसमें आप चालीस मिनट अगर ऐड करो, ठीक है, तो नया टाइम कितना हो जाएगा, जैसे ही चालीस मिनट अगर ऐड करोगे तब नया टाइम क्या हो जाएगा, बारह बज कर के पचास मिनट जीरो जीरो सेकेंड। इसमें भी तो चालीस सेकेंड चालीस मिनट बढ़ेगा दोनों। इस जब बारह बज रहा था तो उस इस इस वाले घड़ी में इतना और इस वाले घड़ी में इतना बज रहा था, तो इसमें भी जब दौड़ा तो इसमें चालीस मिनट का बढ़ोतरी हुआ, तो इसमें भी चालीस मिनट का बढ़ोतरी होगा। तो इसमें जब चालीस मिनट बढ़ेगा तो ये हो जाएगा मेरा ग्यारह बज कर के कितना हो जाएगा, ये चालीस और बीस साठ मिनट है ना, तो ग्यारह ग्यारह बज कर के कितना आ, पाँच मिनट जीरो जीरो सेकेंड, ग्यारह बज के पाँच मिनट हो गया, ठीक है। अब एक चीज़ देखो आप, यहाँ पर अगर आप टाइम का इंटरवल निकालोगे, टाइम का इंटरवल निकालने का मतलब इतना में से जब इतना को घटाओगे, इतना में से इतना को घटाओगे तब भी कितना आएगा आपको, चालीस मिनट ही आएगा। और जब इतना में से इतना को घटाओगे तब भी आपको क्या आएगा, चालीस मिनट ही आएगा ना। बारह पचास में से बारह दस घटाओगे तो चालीस मिनट का अंतर इंटरवल, और ग्यारह बज के पाँच मिनट में से दस बज कर के पच्चीस मिनट घटाओगे तब भी आपको क्या चालीस मिनट का ही फर्क आएगा।
आएगा ना दोनों में फर्क। तो यानी कि जब ये वाला घड़ी है जिसमें कि जब यहाँ पे मिनट बारह बज रहा था तब इस वाले घड़ी में दस पच्चीस हो रहा था और इस वाले घड़ी में बारह दस हो रहा था, तो ये भी मेरा टाइम का इंटरवल इतना समय में से इतना समय घटाए चालीस मिनट आया। इसमें भी देखो इतना समय में से इतना समय को घटाएंगे तो चालीस मिनट ही आएगा। तो ये वाला घड़ी भी टाइम इंटरवल को परफेक्टली बता रहा है, ये वाला घड़ी भी टाइम इंटरवल को परफेक्टली बता रहा है। यानी कि जब इसमें बारह बज रहा था तो इस बारह से ये वाले बारह, यहाँ पे का बारह और इस दस का तो कोई लेना देना हुआ ही नहीं ना। तो ये जो यहाँ पर ये जो बारह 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 इसके करीब लग रहा है, या फिर ये जो दस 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 इससे ज़्यादा दूर लग रहा है, तो इस दस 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 का या फिर इस बारह बारह ग्यारह ग्यारह का कोई लेना देना पड़ेगा नहीं। टाइम का जब इंटरवल निकालेंगे तो टाइम इंटरवल में हमको क्या देखना होगा कि कौन एकदम कम विड्थ में वेरिएशन करता है, किस घड़ी में वेरिएशन कम हो रहा है। तो दूसरा वाला जो घड़ी है उसमें वेरिएशन कम का है, समय का जब भी हेर फेर होता है ना तो बहुत कम का होता है हेर फेर, हेर फेर बहुत कम का होता है। लेकिन जो पहला वाला घड़ी है इसमें समय का जो हेर फेर है वो कम, कम से ज़्यादा अधिक से अधिक ऐसे होते होते एक सौ बासठ सेकंड का हेराफेरी हो सकता है ना इस वाले घड़ी में। लेकिन इस वाले घड़ी में हेराफेरी जो भी होगा वो कितना सेकंड का, इकतीस सेकंड का होगा। तो कम हेराफेरी का चांस है ना इसमें, आ इसमें हेराफेरी का चांस ज़्यादा है ना, इसीलिए हम कौन सा घड़ी अपनाएंगे, ये वाला घड़ी अपनाएंगे। ठीक है, स्क्रीनशॉट लेने के लिए क्या है लेना तो लो। ठीक है, सॉल्यूशन पसंद आया तो उसको लाइक कर लेना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। प्लेलिस्ट से आप चाहो तो सब कुछ पढ़ाई कर सकते हो, सारा example एक्सरसाइज सब कुछ देख सकते हो। 11th के साथ साथ ट्वेल्थ में भी काम देने वाला है ये चैनल, इसलिए आप इसको सब्सक्राइब कर लोगे तो फायदे में रहोगे।